हेलो गाइस, अगर आपने sbi सिक्योरिटीज में अपना demat account ओपन किया है और आप वो चाहते हो कि ऑनलाइन आपको क्लोज करना है, तो आज हम पूरे आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा किस तरह से आपको sbi सिक्योरिटीज़ का demat account क्लोज करना है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है निखिल, आप देख रहे हैं TechNik. अगर आप गाइस चैनल पे पहली बार मुझे देख रहे हो तो इसी तरह के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो अगर पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। जो भी आपका sbi सिक्योरिटीज़ का एप्लीकेशन है उसके अंदर आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे पोर्टफोलियो के अंदर आना है, क्योंकि यहाँ से ही सारा आपका अकाउंट क्लोजिंग का प्रोसेस स्टार्ट होता है। इसके अंदर आप देख सकते हो ओवरव्यू लिखा है, यहाँ पर आपकी कोई भी वैल्यू नहीं होनी चाहिए, जैसा कि फंड या फिर स्टॉक्स नहीं होने चाहिए। यहाँ पे demat account बैलेंस में आपका कोई भी बैलेंस नहीं होना चाहिए। देख सकते हो यहाँ पर भी कोई भी होल्डिंग नहीं है और कोई भी बैलेंस नहीं है। अनसेटल्ड स्टॉक में भी आपका कुछ भी नहीं होना चाहिए, तभी यहाँ पे ये प्रोसेस आगे बढ़ेगा। अब यहाँ पे आपका तो अकाउंट सारा जीरो हो चुका है। अगर किसी का नहीं हो रहा, शेयर्स अगर आपके पेंडिंग है तो वो सेल कर देना है। दो दिन तक आपको वेट करना है क्योंकि उसका सेटलमेंट हो जाएगा। सेटलमेंट होने के बाद आपको वो फंड विड्रॉ कर लेना है। उसके बाद मेन इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पर आपको ऑप्शन में जाके ये जो कॉन्टैक्ट अस लिखा है इसके ऊपर क्लिक करके आपको कस्टमर केयर को कॉल करना है, क्योंकि इनका जो चार्जेस होता है, जो अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज होता है, एएमसी चार्ज, वो यहाँ पे दिखाई नहीं देता। और अगर आप डायरेक्टली ही जाते हो ऑनलाइन प्रोसेस कंप्लीट करने के लिए तो वहाँ पर एरर आता है, आपका लेजर बैलेंस क्लियर नहीं है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले कस्टमर केयर को कॉल करके पूछना है कि भाई मेरा अकाउंट में बैलेंस कितना पेंडिंग है, क्योंकि मुझे अपना अकाउंट क्लोज करना है। जैसे आप उसको पूछोगे वो आपको लिमिट बताएगा कि कितना आपका अमाउंट पेंडिंग है। यहाँ पे देख सकते हो इस तरह से फाइव हंड्रेड एटी थ्री रुपीज़ मेरा पेंडिंग था, तो मैंने कंप्लीट कर दिया है पेमेंट करके। तो इस तरह से आपको पूछ लेना है कि आपका पेंडिंग अमाउंट कितना है, क्योंकि एएमसी चार्ज तो हर एक डिमांड में लगता है। तो ये कंफर्म करके आपको इसमें फंड ऐड कर देना है। फंड ऐड करने के बाद यहाँ पर आपका विड्रॉ के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका जीरो रहना चाहिए, क्योंकि फंड ऐड करोगे उसके बाद आपको उनको फिर से एक बार कॉल करना पड़ेगा, हमारा जो फंड आपने ऐड किया है उसके थ्रू आपका जो एएमसी चार्ज है वो कट कर ले। कट करने के बाद यहाँ पर आपका जो जीरो दिखेगा, नहीं तो आपको जो फंड आपने ऐड किया है वो डायरेक्टली दिखता रहेगा। यहाँ पर ये हंड्रेड परसेंट जीरो होना ज़रूरी है। अब इसके बाद हम आगे डेस्कटॉप पे चलते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है गूगल पे और यहाँ पे S B I demat account login करके सर्च करना है। तो यहाँ पर आपको नीचे एक लिंक मिल जाएगी trade dot S B I securities dot in वाली, इस वेबसाइट के ऊपर आपको क्लिक करना है, क्योंकि इसी से आपका लॉगिन होगा। तो यहीं पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह सा लॉगिन पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आपका जो क्लाइंट कोड है वो डाल देना है और यहाँ पर आपका जो पासवर्ड है वो डाल के यहाँ पे सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। सबमिट करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, तो यहाँ पर आपको ओके के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर इस तरह सा ओटीपी डालने की जगह खुल जाएगी। यहाँ पर चार डिजिट वाला जो आपका ओटीपी मिला है वो यहाँ पर आपको डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद आपको फिर से यहाँ पे सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। सबमिट करने के बाद यहाँ पर आपका इस तरह से जो है वो डिटेल्स खुल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो इस तरह से आपको ये जो स्टार दिखाई दे रहा है ये सेटिंग वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद डायरेक्टली ही यहाँ पर दिखाई दे रहा है क्लोज अकाउंट, तो इसी के ऊपर आपका क्लोज करने के लिए प्रोसेस करना है, तो इसके ऊपर हम क्लिक कर देते हैं। अब नेक्स्ट वाला पेज खुल चुका है। यहाँ पर आपका क्लाइंट कोड ऑटोमेटिकली आ जाएगा और पैन कार्ड भी आ जाएगा। आपको सिर्फ यहाँ पे आपका एक रीज़न चूज करना है, जो कि हम यहाँ पे कोई भी रीज़न चूज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है।
प्रोसीड करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे और ईमेल आईडी पे एक ओटीपी आएगा, वो आपको नीचे जो बॉक्स दिया है वहाँ पे डाल देना है। तो ओटीपी हमने डाल दिया है। नीचे हमें वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे वेरीफाई के ऊपर क्लिक करते हो, यहाँ पर आपको मैसेज आ जाएगा आपका अकाउंट क्लोजिंग के लिए प्रोसेस कर दिया गया है। तीन वर्किंग डेज में आपका अकाउंट यहाँ पे क्लोज कर दिया जाएगा।
तो ये सारी प्रोसेस होने के बाद आपको दो तीन दिन तक वेट करना है, जिसके बाद आपको ईमेल पे कंफर्मेशन आ जाएगा कि आपका अकाउंट 100% क्लोज हो चुका है। और यहाँ पर आप अगर आपको कुछ भी डाउट लग रहा है तो कमेंट ज़रूर कीजिए, मैं आपको 100% रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और वीडियो अगर पसंद आए तो इसी तरह के वीडियोज़ के लिए गाइस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को भी लाइक कीजिए। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।